Hello everyone, मैं हूं नीलम और स्वागत है आपके अपने channel cook with A to Z rasoi में। फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं homemade chocolate की रेसिपी। chocolate खाना वैसे तो हम सबको बहुत पसंद होता है, चाहे वो बड़े हो चाहे वो बच्चे हो, सबको ही चॉकलेट्स खाना बहुत पसंद है। लेकिन हम ज़्यादातर बच्चों को बाहर की chocolate खाने से मना करते हैं। लेकिन आज मैं आप लोगों के साथ जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ ना, इसको बस हम 4 चीज़ों का इस्तेमाल करके ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और टेस्टी chocolate हम घर पे बना सकते हैं। फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले दिनों में बहुत ही अलग अलग तरीके की रेसिपीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फटाफट से बिना देरी करे हम इस chocolate की रेसिपी की शुरुआत करते हैं। मेजरमेंट के लिए आप कोई भी कप या कटोरी का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर टेबलस्पून का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने ये कटोरी ली है, आधी कटोरी मैंने ये मिल्क पाउडर लिया है। अगर टेबलस्पून से देखेंगे तो करीब 4 टेबलस्पून ये मिल्क पाउडर है। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो चीनी भी मैंने करीब यहाँ पे 2 टेबलस्पून लिया है। तो आप देख सकते हैं हाफ कटोरी से भी आधी मैंने यहाँ पे चीनी ली है। टेबलस्पून से देखेंगे तो करीब 2 टेबलस्पून चीनी मैंने यहाँ पे लिया है। अब हम इसमें डालेंगे फ्रेंड्स कॉर्नफ्लावर। तो कॉर्नफ्लावर हमें 1 टीस्पून इस तरीके से सपाट करके लेना है। कॉर्नफ्लावर डालना एकदम ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैं करीब 1.5 टेबलस्पून ये कोको पाउडर ले रही हूँ। ये अनस्वीटेंड कोको पाउडर है। हमें अनस्वीटेंड कोको पाउडर का इस्तेमाल करना है, मीठे कोको पाउडर का इस्तेमाल हमें नहीं करना है। तो शुरुआत में आपने देखा होगा मैंने इसमें करीब 2 टेबलस्पून चीनी डाला है। फ्रेंड्स, अगर आप मीठा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप 2.5 टेबलस्पून चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब देखिए इन सबको हमें एकदम बारीक पाउडर जैसा पीस लेना है। तो मैंने यहाँ पे पीस लिया है, मैं आपको दिखा देती हूँ। एकदम बारीक मैंने इसे पीस लिया है। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें एकदम बारीक पीसना है। आप चाहे तो इस chocolate पाउडर को बना के फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं। जब भी आपका chocolate खाने का मन करे तब आप इस पाउडर से chocolate बना सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप हमें ये करना है कि इस chocolate पाउडर को एक बार हमें अच्छी तरीके से छान लेना है। इसमें जो भी इम्प्योरिटीज़ हो या फिर शुगर के क्रिस्टल्स रह गए हो निकल जाए, तो इसीलिए इसे छानना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, इस तरीके से आप छान के इसको एयर टाइट कंटेनर में भर के रख सकते हैं। जब भी आपका मन करे chocolate खाने का, आप इससे chocolate बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसको पूरी तरीके से छान लिया है। ये देखिए इसमें कुछ इस तरीके से इम्प्योरिटीज़ है वो भी अच्छी तरीके से निकल गई है। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने बटर को मेल्ट करके लिया है। ये अनसॉल्टेड बटर है। जिस कटोरी से मैंने सारा मेजरमेंट किया था उसी कटोरी से एक कटोरी भर के मैंने ये मेल्टेड बटर लिया है। हमें मेल्टेड बटर लेना है या फिर आप खाना बनाने वाला कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, या फिर आप जो घर में घी होता है उस घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बस एक चीज़ आपको याद रखना है, जो बटर का इस्तेमाल करना है वो अनसॉल्टेड बटर का इस्तेमाल हमें करना है। तो चलिए बढ़ते हैं हम अगले प्रोसेस की तरफ।
हम इसे कुछ इस तरीके से डबल बॉयलर के मेथड से करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने पतीले में पानी रखा है, नीचे से पानी उबल रहा है। गैस की फ्लेम को मैंने स्लो कर दिया है। ऊपर से हम ये chocolate पाउडर का मिक्सिंग बोल रखेंगे और इसमें हमें ये मेल्टेड बटर डालना है। तो एकदम से हम सारा मेल्टेड बटर इसमें नहीं डालेंगे, हाँ थोड़ा थोड़ा करके हम डालेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने अभी 3 से 4 चम्मच इसमें डाले हैं। तो इसे मैं पहले अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी, उसके बाद से मैं इसमें दोबारा ये बटर ऐड करूँगी। ये प्रोसेस मैं आपको पूरा दिखाऊंगी फ्रेंड, ताकि आप अच्छी तरीके से समझ जाए। तो देखिए फ्रेंड, मैंने आपको पहले ही बताया था कि आप मेल्टेड बटर की जगह पे आप कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, या फिर आप जो घर में देसी घी होता है उसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। जब भी आप कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल करें तो एक चीज़ आपको याद रखना है, कोकोनट ऑयल बालों में लगाने वाला हमें नहीं लेना है। जो हम कुकिंग के लिए कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल करते हैं वही कोकोनट ऑयल हमें इस्तेमाल करना है। तो देखिए अब दोबारा से तीसरी बार मैं इसमें ये बटर ऐड कर रही हूँ। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करते हमें डालते जाना है और अच्छी तरीके से इस मिश्रण को हमें मिक्स करते जाना है फ्रेंड्स। तो क्या होता है ना फ्रेंड, जैसे जैसे चीनी मेल्ट होती जाएगी ना तो ये हमारा जो चॉकलेट का मिश्रण है ना ये पतला होता जाएगा। तो इसीलिए हमें जितना बटर का ज़रूरत पड़ेगा ना उतना ही हम डालेंगे। तो इसीलिए मैंने आपको कहा कि एकदम से हमें पूरा बटर इसमें नहीं डालना है। अगर आप बहुत ज़्यादा टेस्टी चॉकलेट बनाना चाहते हैं तो एक कोको बटर आता है फ्रेंड्स, वो स्पेशली चॉकलेट के लिए ही होता है, तो आप उस कोको बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दोबारा से मैंने यहाँ पे 2 टीस्पून के करीब बटर ऐड कर लिया है। जैसे जैसे मुझे ज़रूरत पड़ेगी वैसे वैसे मैं इसमें बटर ऐड करती जाऊँगी। आप देख सकते हैं मैं एकदम से पूरा बटर इसमें नहीं डाल रही हूँ, थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें डाल रही हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा बटर अगर हो जाएगा ना फ्रेंड्स तो क्या होगा, चॉकलेट ना जल्दी से मेल्ट होने लगेगी। तो इसलिए इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। और थोड़ा सा बटर मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से ये पूरी कटोरी भर के मैंने ये मेल्टेड बटर का इस्तेमाल कर लिया। बस 1 से 2 टीस्पून बटर उसमें बच गया है। तो अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे, साइड से भी इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स करते जाएंगे। लगातार आपको इसको चलाते रहना है। और एक चीज़ का आपको और भी ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि भगोने में जो हमने पानी रखा है डबल बॉयलर के लिए, जो मिक्सिंग बोल ऊपर रखा है उससे नीचे होना चाहिए, मतलब वो पानी मिक्सिंग बोल को टच नहीं करना चाहिए। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। जैसे जैसे आप इसको चलाते जाएंगे ना इसका टेक्सचर स्मूथ होता जाएगा। जैसे जैसे चीनी पिघलती जाएगी इसका टेक्सचर जो है वो स्मूथ होते जाएगा। तो इसको आपको कंटिन्यूसली इस तरीके से स्लो गैस पे चलाते रहना है। अगर आपको लगता है कि चॉकलेट का मिश्रण अभी भी गाढ़ा है तो एक आध टीस्पून के करीब आप इसमें मेल्टेड बटर और डाल सकते हैं। जैसे जैसे चीनी मेल्ट होती जाएगी ये मिश्रण पतला होता जाएगा और इसका टेक्सचर भी देखिए कुछ इस तरीके से होता जाएगा, एकदम स्मूथ टेक्सचर इसका बनता जाएगा फ्रेंड्स। ये देखिए कुछ इस तरीके से।
तो देखिए फ्रेंड, अभी इसका टेक्सचर भी एकदम पतला हो चुका है, चीनी लगभग इसमें से मेल्ट हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसी स्टेज में इसमें हमें डालना है वनीला एसेंस। अगर आपके पास chocolate एसेंस हो तो आप 2 ड्रॉप्स chocolate एसेंस की भी डाल सकते हैं और 2 ड्रॉप्स वनीला एसेंस की भी डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे करीब 3 से 4 ड्रॉप्स वनीला एसेंस के डाले हैं। 1/4 टीस्पून से भी कम मैंने इसमें ये वनीला एसेंस ऐड किया है। वनीला एसेंस डालने के बाद इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। chocolate बनाने के लिए एक टिप आपको मैं देना चाहूँगी फ्रेंड्स, अगर आपको लगता है कि चीनी मेल्ट होने में बहुत ज़्यादा टाइम ले रही है तो 1 टीस्पून के करीब मिल्क आप इसमें डाल दीजिए, इससे चीनी बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाएगी और chocolate भी बहुत अच्छी बनेगी। तो ये देखिए परफेक्टली हमारे ये chocolate का मिश्रण तैयार हो चुका है। अभी ये chocolate थोड़ा सा गर्म है तो इसे पहले थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसको इस तरीके से मिक्सी जार में डाल के इसको और स्मूथ करने के लिए हम इसको थोड़ा सा मिक्सी में 2 से 3 सेकंड के लिए घुमा लेंगे। तो सारा मिश्रण मैं इस मिक्सी जार में डाल रही हूँ और मिक्सी जार में डालने के बाद मैं इसको दोबारा से एक बार पीस लूँगी ताकि ये अच्छी तरीके से और स्मूथ हो जाए। तो ये देखिए मैंने करीब इसको 3 से 4 सेकंड के लिए मिक्सर में अच्छी तरीके से पीस लिया था, एकदम स्मूथ इसका टेक्सचर हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इस chocolate को सेट करने के लिए रखेंगे। तो इस तरीके का कोई भी सिलिकॉन मोल्ड आप ले सकते हैं, कार्टून वाला सिलिकॉन मोल्ड भी ले सकते हैं। बच्चों को कार्टून वाले चॉकलेट्स बहुत पसंद आते हैं। अगर आपके पास सिलिकॉन मोल्ड नहीं है तो हमारे घर में जो आइस ट्रे होता है जिसमें हम आइस को जमाने के लिए रखते हैं, उस ट्रे का इस्तेमाल भी आप chocolate को जमाने के लिए कर सकते हैं। chocolate सेट करने के लिए आप आइस ट्रे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो एक chocolate को मैं इस तरीके से थोड़ा सा क्रंची करने के लिए थोड़े से मैंने यहाँ पे बादाम के टुकड़े कट कर लिए हैं। एक मोल्ड में मैंने ये बादाम के टुकड़े डाले हैं, ऊपर से chocolate डाल के दोबारा से ये बादाम के टुकड़े डाले हैं। अब इसको सेट करने के लिए रखते हैं करीब आधे घंटे के लिए फ्रिज में। तो देखिए आधे घंटे के बाद एकदम परफेक्टली chocolate सेट हो चुकी है। आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी ये chocolate बनी है। तो घर में भी हम बहुत ही बढ़िया चॉकलेट्स बना सकते हैं बस 4 चीज़ों से। फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी कैसे लगी, इस रेसिपी को एक बार ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये chocolate बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता है। वीडियो को लाइक और शेयर करिए, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि ऐसे ही नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। स्वस्थ खाइए, मस्त रहिए और अपना ख्याल रखिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.